मेरे साथ कभी-कभी ऐसा होता है कि मैं शादियों से तो आ चुकी होती हूँ, लेकिन वहाँ का खाना का टेस्ट भूल नहीं पाती हूँ। <laughs> बिल्कुल मेरे साथ पनीर दो प्याजा में यही हुआ था। मुझे मन हो गया था पनीर दो प्याजा खाने का, वो भी शादियों वाले टेस्ट के साथ। तो मैंने सोचा मैं एक बार घर पे ही ट्राई कर लूँ। तो मैंने सबसे पहले दही लिया, उसमें थोड़ा-थोड़ा सारा मसाला डाल के फेंट के उसको अच्छी तरह से रख दिया। अब मैंने पनीर फ्राई किया। पनीर में मैंने थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च मिला के फ्राई किया था ताकि इसका कलर बिल्कुल शादियों वाली पनीर जैसी आए। अब बचा हुआ ऑयल था उसको वेस्ट नहीं करना, उसी में आपको ऑनियन डाल के अच्छी तरह से उसको पका लेना है ताकि उसका कच्चापन का स्मेल चला जाए। फिर हमने थोड़ा सा तेल डाला, उसमें हमने थोड़ा जीरा डाला और थोड़ा सा कटा हुआ गार्लिक डाला। थोड़ा सा आपको प्याज डाल के ब्राउन होने तक पकाना है। फिर मैंने थोड़ा सा बारीक किया हुआ प्याज रखा था उसको डाला। ब्राउन हो जाए जब प्याज तभी आपको सब कुछ डालना है ताकि वो अच्छी तरह से हमारा पक जाता है। फिर हमने अदरक लहसुन का पेस्ट बना के रखा था उसको डाला और दो तीन टमाटर का आप पेस्ट डाल सकते हो, वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। मैंने तीन टमाटर डाला था। उसके बाद आपने जो दही फेंट के रखा था उसको डाल देना है, पाँच दस मिनट पकाना है। हमारा मसाला अच्छी तरह से पकने के बाद ये तेल को छोड़ने लग जाता है। फिर इसमें आपको मिर्च डालना है अगर आपको पसंद है तो, वरना आप स्किप कर दीजिए। फिर हमने पनीर मसाला तो मस्ट है क्योंकि हम पनीर बना रहे हैं, तो दो चम्मच मैंने पनीर मसाला डाला। मेरा चम्मच थोड़ा छोटा है इसलिए मैंने दो डाला था। फिर हमने थोड़ा सा ऑनियन जो हमने फ्राई करके निकाला था उसको डाल के अच्छी तरह से पकाया और थोड़ा सा पानी डाल दिया। कसूरी मेथी है आपके पास तो उसको क्रश करके डाल दीजिए और फिर पनीर डाल दीजिए। बस इसको दस मिनट तक पकाइए। इसके बाद आपका पनीर दो प्याजा बन के रेडी है। और हमको कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी।